नमस्ते, आज का पाठ है साखी। साखी में दस दोहे हैं जिन्हें हम आज व्याख्या सहित समझेंगे और इनके कवि हैं संत कबीरदास। संत कबीरदास जी के विषय में संक्षेप में जानकारी इस प्रकार है। कबीरदास जी का जन्म काशी में सन तेरह सौ अठानवे ईस्वी में हुआ। जन्म स्थान के बारे में तीन मत हैं, कोई कहता है मगहर, कोई काशी, कोई आजमगढ़। कबीरदास जी ने एक दोहे में स्वयं को काशी का जुलाहा भी बताया है और अधिकतर साहित्यकार इनका जन्म काशी में ही मानते हैं। इनकी पत्नी का नाम था लोई और इनके पुत्र का नाम कमाल, पुत्री का नाम कमाली और इनके गुरु का नाम था रामानंद। इनकी मृत्यु सन चौदह सौ पचानवे ईस्वी में मगहर में हुई। इनकी रचनाएं जो कबीर पंथी हैं उनके अनुसार एकमात्र प्रामाणिक ग्रंथ इनकी रचनाओं का जो संकलन है वह है बीजक। उसका नाम है बीजक। और बीजक के तीन भाग हैं, साखी, शब्द रिमैनी। और इसके अतिरिक्त कबीर ग्रंथावली पुस्तक में बाबू श्याम सुंदर दास ने कबीर की संपूर्ण रचनाओं का संकलन किया है। और कबीरदास जी की भाषा क्या है, कैसी है, तो ये एक स्थान पर रहते नहीं थे, भ्रमण करते रहते थे जगह जगह। तो जहाँ जहाँ जाते थे वहाँ की बोली का, वहाँ की भाषा का असर भी इनकी रचनाओं पर पड़ा। क्योंकि ये स्वयं तो लिखते नहीं थे, पढ़े लिखे नहीं थे, तो इनके शिष्यों ने इनकी रचनाओं का संकलन किया। और इनकी जो रचनाएं हैं उनमें जो भाषा आप देखते हैं उनमें राजस्थानी, अवधी, भोजपुरी, पंजाबी भाषा, तो इन सब भाषाओं का प्रभाव दिखाई देता है, जिसके कारण हम इनकी भाषा को पंचमेल खिचड़ी या सदुक्कड़ी भाषा भी कहते हैं। और इनके जो लिखे हुए दोहे हैं, दोहे क्या होते हैं, दो पंक्ति की कविता, तो दोहों में ज्ञान की बातें जो कही हैं ये उनके अपने अनुभव के आधार पर कही गई बातें हैं, प्रत्यक्ष ज्ञान के आधार पर कही गई बातें हैं, इसीलिए इन दोहों को हम साखी कहते हैं। तो साखी का जो साखी जो शब्द है वह साक्षी शब्द का ही तद्भव रूप है। साक्षी शब्द साक्ष्य एविडेंस से बना है, जिसका अर्थ होता है प्रत्यक्ष ज्ञान, और यह प्रत्यक्ष ज्ञान गुरु शिष्य को प्रदान करता है। और कबीर जिस संत से थे, जिस संप्रदाय से थे, जिस संत समाज से वे आते हैं, तो उस संत संप्रदाय में अनुभव ज्ञान को ही महत्व दिया जाता है, शास्त्रीय ज्ञान यानी किताबी ज्ञान को नहीं। और कबीर का अनुभव क्षेत्र विस्तृत था क्योंकि वे जगह-जगह भ्रमण करके ज्ञान प्राप्त करते थे। कबीरदास जी को धर्म निरपेक्ष संत भी कहा जाता है और वे निर्गुण ब्रह्म के उपासक थे। राम का नाम इनके, इनकी रचनाओं में आता है और यह निर्गुण ब्रह्म के लिए ही यह संबोधन प्रयोग में लाते थे। और धार्मिक कुरीतियों का इन्होंने बहुत जमकर अपनी रचनाओं में विरोध किया है और किसी एक विशेष धर्म के लिए नहीं, दोनों ही धर्मों, हिंदू और मुस्लिम दोनों ही धर्मों की जो कुरीतियां हैं और जो समाज में फैले अंधविश्वास उस समय थे, तो उन सब पर उन्होंने रचनाएं लिखी हैं, व्यंग किया है और साथ ही साथ समाज सुधारक के रूप में भी वे अपनी रचनाओं में नजर आते हैं। पाठ शुरू करते हैं और इस पाठ के कवि कबीरदास जी हैं और इस पाठ को मैं Alpana Verma प्रस्तुत कर रही हूँ। आप मेरे यूट्यूब चैनल पर इसे देख सुन रहे हैं। पहला दोहा यहाँ पढ़ते हैं। पीछे लागा जाए था लोक वेद के साथी, आगे थे सदगुरु मिलिया दीपक दिया साथी। कठिन शब्दों के अर्थ पहले देख लेते हैं। पीछे लागा जाए था, आ, लागा जाए था लगा हुआ था, लोक वेद के साथी, लोक और वेद के साथ उनका अनुसरण मैं कर रहा था। आ, आगे थे, आगे रास्ते में आगे, सतगुरु सदगुरु मिले, दीपक यानी मड लैम्प जो रोशनी देता है, दीपक जिसे हम दिया भी कहते हैं, तो ये दीपक। दिया यहाँ पर दिया का अर्थ देने से है, वर्ब, ठीक है, साथ ही साथ में। इस दोहे में कबीरदास जी ने गुरु की महिमा, सतगुरु की महिमा के विषय में बताया है। उन्होंने कहा कि मैं अज्ञानतावश लोक अर्थात संसार और वेद को मानकर आगे बढ़ा जा रहा था, अपने जीवन पथ पर बढ़ रहा था। अर्थात वे दुनिया जो है उसकी बातों को मानते हुए, सांसारिक बातों को, परंपराओं को निभाते हुए और वेद जो हमारे ग्रंथ हैं उनमें जो जीवन के लिए बातें लिखी गई हैं उनका अनुसरण करते हुए, उनके पीछे पीछे उन शिक्षाओं को समझते हुए, उन बातों को ग्रहण करते हुए, उनको मानते हुए मैं अपने जीवन पथ पर बढ़ता चला जा रहा था। यानी अपने जीवन को इस सांसारिक जो बातें हैं उनको मानते हुए अपने जीवन को बिता रहा था।
और जीवन के पथ पर आगे बढ़ते हुए मुझे सतगुरु मिले, जिन्होंने दीपक रूपी ज्ञान मुझे दिया और इस ज्ञान से उनके जीवन का अज्ञान रूपी अंधकार मिट गया। तो ये सतगुरु की महिमा थी कि अभी तक मैं इस दुनिया के अज्ञान के अंधकार में फंसा हुआ था, अज्ञान रूपी अंधकार ने मुझे घेरा हुआ था और जैसे ही मुझे सदगुरु मिले मेरे जीवन से वह अंधेरा दूर हो गया, क्योंकि उन्हें, उन्होंने मुझे ज्ञान रूपी दीपक दिया। तो उनके कहने का भाव यही है कि गुरु की कृपा से सच्चा ज्ञान जिस व्यक्ति को प्राप्त हो जाता है वह सामान्य प्राणियों की भांति अज्ञानतावश इस संसार में भटकता नहीं है। उसके जीवन में जो अंधेरा है वह छंट जाता है और प्रकाश, ज्ञान का प्रकाश आ जाता है। अब देखते हैं दूसरा दोहा। कबीर बादल प्रेम का हम पर बरसा जाई, हम पर वर्षा आई, अंतरी भीगी आत्मा हरी भई बनराई। तो इस दोहे में कबीरदास जी ने प्रेम के महत्व और उसके प्रभाव को बताया है। और क्या कहते हैं, अंतरी भीगी आत्मा, अंतरी यानी अंतःकरण, इनर सेल्फ, आत्मा, सोल, हरी का अर्थ है हरा होना, ग्रीन, भई हो हुई, और वन, वनराई यानी वनराज, वनराज, फॉरेस्ट। तो इस दोहे में वे प्रेम के महत्व को बताते हुए कहते हैं कि प्रेम जल के बादल उन पर ऐसे बरसे कि उनकी अंतर आत्मा को भिगो गए। उनकी अंतर आत्मा प्रेम जल में भीग कर ऐसी प्रेममय हुई कि उन्हें असीम आनंद की प्राप्ति हुई। और वह आनंद उसी प्रकार था जैसे बरसात के बाद बरसात के जल से वनराज हरे भरे हो जाते हैं। यानी इस सृष्टि की जो समस्त वनस्पति है बरसात के बाद हरी भरी हो जाती है, बरसात के जल से हरी भरी हो जाती है और चारों ही चारों और चारों ही और क्या दिखाई देता है? सुख ही सुख दिखाई देता है। तो कुछ ऐसे ही असीम आनंद की अनुभूति उन्हें प्रेम के जल से भीगने में हुई है।
और ये प्रेम के बादल ईश्वरीय प्रेम की बरसात भी आप कह सकते हैं, या इस प्रेम को ईश्वरीय प्रेम भी कह सकते हैं। कुछ किताब में गुरु कृपा से मिला ईश्वरीय प्रेम भी लिखा मिलता है। तो प्रेम की वर्षा अंतःकरण को आनंदित कर देती है, प्रेममय कर देती है और जीवन में सुखी सुख दिखाई देता है। यही इसका भाव है। अगला दोहा हम पढ़ते हैं, बांसुरी सुख नारायणी सुख ना सुख सुपने माही। बांसुरी वासर शब्द से आया है। दिन, डे, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं डे, वासर पर्यायवाची शब्द है, दिन इसका पर्यायवाची शब्द है, दिवस भी इसको हम कहते हैं। और रैणी रैन, रैन या रात, रात्रि, नाइट, सुपिने सपना, स्वप्न, ड्रीम, बिछुटिया बिछोह, राम सु राम से, धूप धूप और छाहा छाया। इस दोहे में हम देखते हैं कि जो विरहणी आत्मा है उसकी व्याकुलता का वर्णन किया है और यह बताया है कि जो जीवात्मा ईश्वर से विमुख है, जो उसके उससे बिछड़ी हुई है, वह ना तो दिन में सुख पाती है, ना रात में सुख पाती है और ना ही सपने में उसे सुख प्राप्त होता है, ना धूप में उसे सुख मिलता है, ना या छा, ना ही छाया में उसे सुख प्राप्त होता है। अर्थात ईश्वर से विमुख जीवात्मा को किसी भी प्रकार से किसी भी अवस्था में सुख की प्राप्ति नहीं होती, वह सदा दुखी रहती है। अर्थात जीवात्मा को ईश्वर की प्राप्ति के लिए उपाय करने चाहिए, उससे विमुख नहीं रहना चाहिए, उसे सांसारिक मोहमाया में नहीं उलझना चाहिए। और इसको यह भी ऐसे भी समझ सकते हैं कि विरहणी आत्मा को ईश्वर की प्राप्ति नहीं होने के कारण उसकी ऐसी अवस्था है कि वह किसी भी परिस्थिति में सुख प्राप्त नहीं कर पा रही है, वह दुखी है। चौथा दोहा पढ़ते हैं, मुआ पीछे, मुआ मृत्यु, पीछे बाद में, जिन्हें मिले जिन्हें मिला, कहे कहते हैं, कबीरा कबीर, राम यानी उनके ईश्वर, पाथर पत्थर, घाटा घटना या हानि होना, लोह लोहा आयरन, सब समस्त, पारस पारस एक प्रकार का पत्थर होता है, ऐसा माना जाता है, ये सत्य नहीं है, ये फिक्शनल है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि ऐसा एक पत्थर होता है जिसको लोहे से छू दिया जाए, उसके स्पर्श से लोहा सोना बन जाता है, तो वह पारस पत्थर होता है। कोणे यानी किस, काम यानी उपयोग।
तो यहाँ पर कबीरदास जी प्रभु के दर्शन जीवित रहते ही पा लेने का महत्व बता रहे हैं और वे कहते हैं कहते हैं कि मृत्यु के बाद अगर ईश्वर की प्राप्ति होती है तो उसका क्या लाभ है। अर्थात वे जीवित रहते ही ईश्वर के दर्शन प्राप्त करना चाहते हैं। तो कहते हैं मृत्यु के बाद ईश्वर की प्राप्ति कुछ इस प्रकार है जैसे कि पारस पत्थर की तलाश में लोहा अन्य पत्थरों से घिस घिस कर समाप्त कर दिया है, अब लोहा बचा ही नहीं है। और लोहा जब सारा समाप्त हो गया तब पारस पत्थर मिला तो उसका क्या लाभ है, उसका कोई उपयोग नहीं है। अर्थात वे चाहते हैं जीवन के रहते ही ईश्वर की प्राप्ति हो जाए, ईश्वर दर्शन हो जाए। तो इसको इस तरह से आप लिख सकते हैं, कबीरदास जी ने प्रस्तुत दोहे में मृत्यु के बाद ईश्वर की प्राप्ति का कोई लाभ नहीं है ऐसा कहा है। और वे कहते हैं कि हमें जीवित रहते ही ईश्वर की प्राप्ति के प्रयास करने चाहिए, उसी से हमारा जीवन सफल हो सकता है। पारस पत्थर को खोजने में पत्थर से घिस घिस कर, इसको ब्रैकेट में लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ पे ये लिखा है ना, पारस पाथर घाटा लोह सब, यानी लोहे को पारस पत्थर की तलाश में न जाने किस किस पत्थर से घिसा है तो लोहा ही समाप्त हो गया। प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है, लेकिन इस तरह की बातें अपनी बात को स्पष्ट करने के लिए उन्होंने कही हैं। तो वे कह रहे हैं कि जब लोहा सारा समाप्त हो गया, खत्म हो गया और तब पारस पत्थर मिल भी जाए तो वह किसी काम का नहीं होगा। लोहा होगा तभी पारस के स्पर्श से वह सोना बनेगा और उसका मह-, उसके महत्व का ज्ञान होगा। तो इसीलिए मनुष्य को प्राण रहते ईश्वर की प्राप्ति करनी चाहिए, उसी में उसका जीवन सार्थक है। अगला दोहा हम देखते हैं यहाँ, अखड़ियां झाई पड़ी पंथ निहारी निहारी, जीभड़ियां छाला पड़िया राम पुकारी पुकारी। ईश्वर प्राप्ति के लिए किए गए तरह तरह के प्रयासों में कुछ और प्रयास वे करते हैं, जैसे राम नाम जपना, उनके, उनकी प्रतीक्षा में राम नाम जपना, जागते रहना, दिन रात बाट जोहना। तो इस दोहे में कुछ इसी तरह के प्रयास की बात की गई है और उस वह प्रयास भी निष्फल होता है, यह बताया गया है। वे कहते हैं अखड़ियां झाई पड़ी पंथ निहारी निहारी, अखड़ यानी आंख, आंख, अखड़ियां आंखों में, झाई अर्थात अंधकार, पंथ रास्ता, निहारी निहारी देखते देखते, रास्ता देखना, रास्ता आ, बाट जोहना, ये एक मुहावरा है जिसका अर्थ होता है प्रतीक्षा करना, इंतजार करना। जीभड़िया जीभ, छाला ब्लिस्टर छाला, पड़ा पड़िया पड़ गया है। राम पुकारे पुकारे यानी ईश्वर का नाम लेते लेते, लोग कहते हैं राम नाम रटो, ईश्वर का नाम का जाप करो तो ईश्वर की प्राप्ति होगी। तो इस तरह का प्रयास भी उन्होंने किया। तो यह जीवात्मा ईश्वर के वियोग में उनसे मिलने के लिए उनकी प्रतीक्षा कर रही है, उसके उनका रास्ता देख रही है और रास्ता देखते देखते आंखों में अंधकार छा गया है और ऐसी स्थिति जीवात्मा की हो गई है। तो इस दोहे में संत कबीर ने विरह से व्याकुल जीवात्मा के दुख को व्यक्त किया है। वे कहते हैं कि मनुष्य यानी जो जीवात्मा है अपने प्रेमी परमात्मा को प्राप्त करने के लिए दिन रात उनकी प्रतीक्षा करती है, उनका रास्ता देखती है और रास्ता देखते देखते उसकी आंखों में अंधकार छा गया है और ईश्वर का नाम रटते रटते उसकी जीभ में छाले पड़ गए हैं। वह अपने परमात्मा रूपी प्रेमी राम को पुकार पुकार कर अब यह प्रयास भी आ, कर चुकी है और उसके विरह में बहुत दुखी है, क्योंकि इतने प्रयास करने के बाद भी उसे ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो पाई है। तो यह था इस दोहे का अर्थ। जो रोऊं तो बल घटे, हंसो तो राम रिसाई, मन ही माही बिसूरना ज्यों घुन काठी खाई। तो यहाँ दोहा संख्या छह में भी विरहणी आत्मा की अवस्था, उसकी मनस्थिति के विषय में बताया है। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि इस दोहे में आत्मा रूपी विरहण विरहणी की व्याकुलता का वर्णन किया गया है। रो जो रो अर्थात जो मैं रोता हूँ, बल शक्ति घटे घटती है, हंसूं हंसता हूँ, राम ईश्वर, रिसाई गुस्सा हो जाते हैं, क्रोधित हो जाते हैं। रिस, रिस का अर्थ होता है क्रोध। मन ही यानी मन ही माही मन में, बिसूरना, बिसूरना का अर्थ होता है चिंता करना या फिर शोक करना, अफसोस करना। ज्यों घुन जैसे घुन यानी घुन, घुन टर्माइट इंग्लिश में इसको कहते हैं। काठ ही काठ को यानी काठ का अर्थ होता है लकड़ी, वुड, और खाई खाना। तो यहाँ विरहणी आत्मा की व्याकुलता को बताते हुए कबीरदास जी कहते हैं कि जो मैं रोता हूँ तो मेरी शक्ति कमज़ोर होती है, मैं कमज़ोर हो जाता हूँ।
और जो हंसता हूँ तो ईश्वर नाराज हो जाते हैं। हंसने का ईश्वर नाराज होने से क्या संबंध है? यह इस प्रकार है कि अगर मैं सांसारिक सुखों में आनंद प्राप्त करता हूँ और प्रसन्न होता हूँ तो फिर ईश्वर नाराज होते हैं। मेरा प्रेमी जो परमात्मा रूपी प्रेमी है वह मुझसे क्रोधित हो जाता है। फिर कहते हैं मन ही माही, मैं मन में चिंता करता हूँ कि मैं क्या करूँ, मैं उसकी प्राप्ति कैसे कर सकूँगा। उसके वियोग में चिंता करते हुए, शोक करते हुए मन ही मन घुटता रहता हूँ। और स्थिति यानी उनकी अवस्था ऐसी हो गई है जैसी उस लकड़ी की हो जाती है जिसे घुन खाती है। अर्थात वह अपने परमात्मा रूपी प्रेमी की प्रतीक्षा में उसको याद करते हुए ऐसे घुटते रहते हैं, अपने परमात्मा रूपी प्रेमी को याद करके ऐसे घुटते रहते हैं जैसे लकड़ी के भीतर घुन उसे खा जाती है। तो यह था इस दोहे का अर्थ। दोहा संख्या सात। पर्वती पर्वत मैं फिरिया, नैन गंवाए रोई, सो बूटी पाऊं नहीं, जाते जीवनी होई। पर्वती पर्वत यानी पहाड़, फिरिया घूमा, नैन गंवाई रोई, रो रो कर आंखें गंवा दी अर्थात दृष्टि खो दी। और बूटी संजीवनी बूटी जो जीवन देती है, पाऊं नहीं, मिला नहीं, मिली नहीं, जाते जीवनी होई यानी जीवन बेकार चला गया और जीवन अकारथ गया, जीवन किसी काम का नहीं रहा, अनुपयोगी बीता जा रहा है। तो इस दोहे में भी कबीरदास जी ने विरहणी आत्मा, विरहणी जीवात्मा की व्याकुलता का चित्रण किया है। उन्होंने कहा है कि उन्होंने ईश्वर की ईश्वर की प्राप्ति के लिए तरह तरह के उपाय किए। आपने पहले देखा कि राम नाम को रटा उन्होंने और उनकी बाट जोही और तरह तरह के प्रयास किए। तो उन्हीं प्रयासों में से एक प्रयास है कि लोग कहते हैं कि वनों में तपस्या करो, पहाड़ों में ईश्वर की खोज के लिए जाते हैं, तो वे भी पर्वत पर्वत घूमे। तो वे कहते हैं कि मैं पर्वत पर्वत घूमता रहा, मैं रोते रोते उनके किसके वियोग में, ईश्वर की प्राप्ति के लिए उनसे विनती कर करके रो रो कर मैंने उनके दर्शनों के अभिलाषा प्रकट की, रोते रोते उनसे विनती की, उनके वियोग में रोता रहा, लेकिन मुझे उनकी प्राप्ति नहीं हुई और मेरी नज़र भी अब खो गई है, यानी वे अपनी दृष्टि को गंवा बैठे हैं। तो वे कह रहे हैं कि मैं ईश्वर की प्राप्ति के लिए पर्वत पर्वत घूमता रहा और रोते रोते अपनी दृष्टि भी गंवा बैठा, लेकिन परमात्मा रूपी संजीवनी बूटी मुझे कहीं नहीं मिली और इस तरह मेरा यह जीवन अकारथ ही गया।
दोहा संख्या आठ, आया था संसार में देशन को बहुरूप, कहे कबीरा संत हो पड़ी गया नजरी अनूप। देशन को अर्थात देखने को यानी दर्शन को, और नजरी दृष्टि अनूप।
जो उपमा रहित हो या अति सुंदर या अनुपम।
तो इस दोहे में कबीरदास जी ने गुरु की कृपा का वर्णन किया है। क्या कहते हैं वे? कहते हैं कि मेरा तो इस दुनिया में जो जन्म हुआ था वह संसारिक सुखों को भोगने अर्थात संसार की विविधता, संसार के विविध रूप देखने के लिए हुआ था। अर्थात मैं इस संसार के मायावी जीवन में रमा हुआ था अब तक, लेकिन हे संतों, गुरु की कृपा से, कि हे संतों, गुरु की कृपा से मुझे अनुपम ब्रह्म के दर्शन हुए, अर्थात परम तत्व के दर्शन प्राप्त हुए। कहने का भाव यह है कि साधक का जन्म, हम इस दुनिया में जन्म लेते हैं सांसारिक कर्मों को देखने के लिए, भोगने के लिए, तो यहाँ हम सांसारिक कर्मों में उलझकर ईश्वर को भूल जाते हैं, लेकिन सदगुरु मिल जाता है तो उसकी कृपा से हमें ज्ञान का प्रकाश मिल जाता है और उससे हमें परमात्मा की प्राप्ति हो सकती है। अगला दोहा है, जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही, सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही। मैं यहाँ पर अहम के लिए है, अहंकार के लिए। जब मन में अहंकार होता है तो मनुष्य किसी और के विषय में सोचता ही नहीं, सिर्फ अपने बारे में सोचता है। और जब यह अहम खत-, खत्म हो जाता है तब उसे सच्चा ज्ञान प्राप्त होता है, ईश्वर की प्राप्ति होती है। जब तक मन में अहंकार है, ईश्वर निवा-, आ, ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती। यही इस दोहे का आशय है, कहने का आशय है। हरि का अर्थ है ईश्वर। अंधियारा अंधकार, अंधकार क्या है? अज्ञान रूपी अंधकार। दीपक क्या है? ज्ञान रूपी प्रकाश। तो जैसे, अ, इसे हम पहले ऐसे समझते हैं, इसका प्रसंग देखते हैं। इस दोहे में कबीरदास जी ने अहंकार का त्याग करके प्रभु की प्राप्ति करने की बात की है। और उन्होंने कहा है कि जैसे दीपक के जलने से अंधकार दूर हो जाता है, वैसे ही ज्ञान रूपी दीपक जब हृदय में जलता है तो अज्ञान रूपी अंधकार मिट जाता है, अर्थात मन के सारे विकार नष्ट हो जाते हैं और तब उसे ईश्वर की प्राप्ति होती है। यहाँ हम कह सकते हैं जब मनुष्य का अहम उस पर हावी होता है तब उसे ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती, और जब उसे यह ज्ञान प्राप्त हो जाता है, ज्ञान रूपी प्रकाश प्राप्त हो जाता है कि उसे अहंकार को त्यागना होगा, तभी वह ईश्वर की प्राप्ति कर सकता है। तो यह ज्ञान रूपी प्रकाश जब उसे प्राप्त हो जाता है तब सारा अज्ञान रूपी अंधकार मिट जाता है।
अंतिम दोहा, दोहा संख्या दस है। तन को जोगी सब करे, मन को विरला कोय, सब विधि सहज पाइए, जे मन जोगी होए। जोगी कौन होता है? जोगी यानी योगी। योगी वह व्यक्ति होता है जो संसार से विरक्त है, अर्थात जिसने अपने सभी जो भावनाएं हैं, जो इंद्रियां हैं, उन पर नियंत्रण किया हुआ है, संयम किया हुआ है। तो तन को तो योगी सब कर लेते हैं, अर्थात जो व्यक्ति है वह शरीर को तरह-तरह के आडंबरों से, यानी विशेष प्रकार के कपड़े पहनकर, विशेष प्रकार के आभूषण पहनकर अपने आप को योगी जैसा दिखा लेता है। शरीर को आडंबरों से, बाहरी दिखावे से तो सभी योगी बना सकते हैं, सभी योगी बना लेते हैं, लेकिन मन को योगी कोई कोई ही कर पाता है। मन को बिरला यानी कोई रेयर, कोई कोई ही मन को योगी बना पाता है। मन की, मन पर संयम, इंद्रियों पर नियंत्रण करना हर किसी के वश की बात नहीं है, ऐसा कोई कोई ही कर पाता है। और अगर कोई मन से योगी हो जाता है, अर्थात उसने अपने मन पर, अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण कर लिया है, संसार से विरक्त हो गया है, तो वह व्यक्ति सभी प्रकार की सिद्धियों को आसानी से, सहज यानी आसानी से पा सकता है। तो कहने का अर्थ है कि मन से जो व्यक्ति योगी है, मन से जो साधु है, वही सार्थक है। मन से साधु होना ही सार्थक है। तो यह था इस दोहे का अर्थ। तो इस तरह से इस पाठ के सभी दोहे अर्थ सहित यहाँ समाप्त होते हैं।